Hi guys, welcome to my channel food fitness. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक vegetarian diet plan की रेसिपी, जिससे आप 15 दिन में 7 किलो तक कम कर सकते हैं। और अगर आप ये diet plan as it is follow करें तो आपको इससे अच्छे रिजल्ट्स भी मिल सकते हैं। ऐसा हुआ होगा आप लोगों ने बहुत सारे diet plan ट्राई किए होंगे और बीच में स्किप कर दिया होगा, या फिर किया भी होगा तो आपको उसके रिजल्ट्स नहीं मिले होंगे। और अगर आप फूडी हैं, अगर आपको खाना पसंद है और आप टेस्टलेस फूड नहीं खा सकते, तो ये diet plan आप सभी के लिए है। ये जो diet plan है ये नॉर्मल diet plan जैसा नहीं है जिसमें हमें बस सूप और सैलेड खाने होते हैं या फिर भूखा रहना होता है। इसमें दी हुई रेसिपीज़ बहुत ही यमी हैं और ये बहुत फुलिंग है। ये diet plan मैं अपनी डाइट में इंक्लूड कर चुकी हूँ और इसके रिज़ल्ट्स मुझे बहुत अच्छे मिले, इसीलिए ये मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। चलिए देखते हैं इस डाइट में आपको क्या-क्या खाना है और कैसे फॉलो करना है। ब्रेकफास्ट में आपको लेना है स्वीट पोटैटो, जो शकरकंद बोलते हैं जिसको, जो ईज़िली लोकल मार्केट में आपको मिल जाएंगे। उसके साथ एक एप्पल और ग्रीन टी। चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी, इसको बनाना कैसे है। मैंने एक पैन में वन टीस्पून ऑयल ऐड किया है। यहाँ पे मैंने ऑलिव ऑयल लिया है। आप चाहें तो कोई और भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें मैंने वन टीस्पून मस्टर्ड सीड लिया है, जिसको हम राई भी बोलते हैं। फिर इसमें मैंने ज़ीरा ऐड किया है। आप चाहें तो इसमें फेनल सीड भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें मैंने ग्रीन चिलीज़ यूज़ की हैं और टोमेटोज़ यूज़ किए हैं। इसमें आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग और कोई भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। फिर इसको हमें जब तक टोमेटोज़ थोड़े सॉफ्ट ना हो जाएं इसको भूनना है। जो स्वीट पोटैटो थे उनको मैंने वॉश करके बॉईल कर लिया और फिर उनको चॉप कर लिया। Sweet potato as a breakfast option बहुत ही हेल्दी है और जो आपको लंबे टाइम तक फिलिंग फील करवाता है, तो आप इसको ब्रेकफास्ट में इंक्लूड कर सकते हैं। साथ ही साथ ये बहुत हेल्दी भी है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वीट पोटैटो। स्वीट पोटैटो आप 200 ग्राम्स ही लें, इससे ज़्यादा ना लें। आपको बेटर रिजल्ट के लिए प्रॉपर क्वांटिटी लेना ज़रूरी है। इसमें आप कैरेट भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें फाइबर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। और ये रेसिपी तैयार है। हम इसको लेंगे वन एप्पल और वन कप ग्रीन टी के साथ। अगर आपको फिर भी इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता तो आप ग्रीन चटनी ऐड कर सकते हैं। उसकी रेसिपी मैं बहुत जल्दी आपसे शेयर करूँगी। Now we move to lunch. Lunch में हमें क्या लेना है? इसके लिए लंच में हमें लेना है एक रायता, जो हम बनाएंगे कड़ी पत्ता के साथ, ओट्स के साथ।
और इसमें हम ऐड करेंगे फ्लैक्स सीड। इसके लिए मैंने लिया है टू टेबल स्पून ऑफ़ oats. उसको पहले मैंने रोस्ट कर लिया और फिर मिक्सर में ग्राइंड कर लिया। फिर हम एक पैन में डालेंगे मस्टर्ड सीड, करी लीव्स और उनको रोस्ट करने देंगे। इसमें हम ऑयल यूज़ नहीं करेंगे। फिर इसमें आपको ऐड करना है कैरेट, बट मेरे प्लेस पे कैरेट नहीं मिल रहा था अभी, तो मैं इसकी जगह मूली यूज़ कर रही हूँ। सेम आपको कैरेट को यूज़ करना है, आप इसकी क्वांटिटी ज़्यादा ले सकते हैं कैरेट की, लेकिन आपको कर्ड वन बाउल ही लेना है। यहाँ पे आपको ये सारे जो मसाले हैं आपको इस कर्ड में मिक्स करना है। कर्ड में मैंने जो ग्राइंड किया हुआ था ओट्स उसको भी मिक्स कर दिया है और फ्लैक्स सीड भी मिक्स कर दिया है। तो ये इस कंसिस्टेंसी का। इसमें आपको यूज़ करना है तीन सौ ग्राम लो फैट दही, उसमें आपको वन टीस्पून flaxseed ऐड करना है, टू टीस्पून ओट्स ऐड करना है और आपको इसमें ऐड करना है हंड्रेड ग्राम कैरेट। अब हम देखते हैं इवनिंग स्नैक्स में हमें क्या लेना है। इसके लिए आपको लेना है काले चना का चाट, जो बनेगा आ, काला चना और वेजिटेबल्स के साथ। इसमें हम ऑयल यूज़ नहीं करेंगे। इस चाट को बनाने के लिए मैंने लिया है अनियन, टोमेटो और क्यूकम्बर और लेमन जूस। इसको सभी को मैंने जो उबले हुए चने हैं उसमें मिक्स कर दिया है। फिर इसमें मैंने ऐड किया है थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ी सी ग्रीन चिली। फिर इन सभी चीज़ों को मैंने जो उबले हुए चने थे उनके साथ मिक्स किया हुआ है। इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा मूली। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। इस चाट को आपको लेना है एक कप ग्रीन टी के साथ। अब हम देखते हैं कि डिनर में हमें क्या लेना है। इस diet plan में डिनर में आपको लेना है ओट्स मिल्क, जिसको बनाने की रेसिपी मैं आपको बताती हूँ। इसके लिए मैंने लिया है लो फैट मिल्क, तीन टीस्पून ऑफ ओट्स। इसमें मैं शुगर की जगह जैगरी यूज़ कर रही हूँ। इसमें मैं मुनक्का यूज़ कर रही हूँ, ये चिरौंजी यूज़ कर रही हूँ और दो तीन रेजन्स यूज़ कर रही हूँ और फिर मैं इसमें आमंड्स यूज़ कर रही हूँ। एक पैन में मैंने जो लो फैट मिल्क था उसको ऐड किया और उसमें जो भी इंग्रेडिएंट जो भी मैंने आपको बताए हैं वो सारे इसमें ऐड कर देंगे। मुझे ओट्स के साथ शुगर पसंद नहीं है तो इसीलिए मैं जैगरी यूज़ कर कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो मेपल सिरप भी यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो बहुत ही कम क्वांटिटी में शुगर भी यूज़ कर सकते हैं।
अब जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने इसमें मिल्क में ओट्स ऐड कर दिया है और जो भी ड्राई फ्रूट्स थे और ड्राई इंग्रेडिएंट्स थे वो सारे इसमें ऐड कर दिए हैं। हम इसको एक दो मिनट तक बॉईल करेंगे और फिर बंद कर देंगे। ओट्स बहुत ही हेल्दी फ़ूड माना जाता है और इसमें सभी अनाजों और ग्रेन से सबसे ज़्यादा फाइबर होता है, जो आपको बहुत लंबे टाइम तक फुल फील करवाता है और आपकी क्रेविंग को कम करता है। फिर इसमें मैंने ऐड किया है फ्लैक्स सीड, जिसमें ओमेगा थ्री का बहुत अच्छा सोर्स है और कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। अब इस ओट्स को हम एंजॉय करेंगे एप्पल के साथ और एक कप ग्रीन टी के साथ। आपको जो भी मैंने diet plan बना, बताया है, आप ट्राई कीजिए, आप उसको वैसे ही फॉलो करें, ज़्यादा चेंजेस ना करें। अगर आपको इन मील्स के बीच में भी अगर भूख लगती है तो आप क्यूकम्बर ले सकते हैं और कैरेट ले सकते हैं। आप ट्राई करें कि आप अपनी डाइट में दिन भर वाटर कंटेंट बहुत ज़्यादा रखें और बीच में आप डिटॉक्स वाटर भी ले सकते हैं, जिससे आपकी वेट लूज़ प्रोसेस फास्ट हो जाएगी और अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप क्विक ओट्स या फिर मसाला ओट्स लें। आप हमेशा प्लेन ओट्स का ही यूज़ करें, जिससे आपको रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलेंगे। आप इस डाइट में पिंक सॉल्ट यूज़ कर सकते हैं, हिमालयन सॉल्ट यूज़ कर सकते हैं। आप हमेशा हाइड्रेट रहें, अपने बॉडी में वाटर का कंटेंट ठीक रखें। आप अपनी लास्ट मील तीन घंटे सोने से पहले कंप्लीट कर लें। बेटर रिज़ल्ट के लिए आप अपनी टाइमिंग्स फिक्स कर लें और उन्हीं टाइमिंग्स पे अपने ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर को करें और हमेशा अपने स्लीपिंग साइकिल प्रॉपर रखें और एट आवर्स ऑफ स्लीप लें। स्ट्रेस कम लें। आप दिन भर एक्टिव रहें और positive रहें और थर्टी मिनट्स वॉक करें। आपको इससे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और सात से आठ किलो आपका वेट कम हो जाएगा। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं और मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.